नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल tech tips 44 में। दोस्तों, आप कोटक महिंद्रा बैंक का क्रेडिट कार्ड काफी टाइम से यूज कर रहे हैं और आपको इंस्टेंटली Personal Loan की रिक्वायरमेंट है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप कोटक महिंद्रा बैंक से Personal Loan भी ले सकते हैं। इसका बेनिफिट दोस्तों ये है कि ना तो आपको कोई इनकम डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ेंगे, ना ही आपको कोई ब्रांच में विजिट करनी होगी। सिर्फ दो मिनट का प्रोसेस है, दो मिनट में आप अपने कोटक महिंद्रा बैंक के क्रेडिट कार्ड से Personal Loan ले सकते हैं। आज के इस video में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने कोटक महिंद्रा बैंक के क्रेडिट कार्ड से Personal Loan ले सकते हैं बिना किसी इनकम प्रूफ के और बिना बैंक के विजिट के। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप किसी भी बैंक का कोई क्रेडिट कार्ड आप लेना चाहते हैं तो मैंने आपके लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप ये मालूम कर पाएंगे कि आपका किन किन बैंकों की तरफ से क्रेडिट कार्ड के लिए ऑफर है और अगर आपको ऑफर मिलता है तो वहां से आप बिना किसी इनकम प्रूफ के क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद दो मिनट का टाइम निकाल के आप अपना ऑफर जरूर चेक करें और अगर आपको ऑफर मिलता है तो वहां से आप क्रेडिट कार्ड जरूर अप्लाई करें। तो चलिए दोस्तों मैं चलता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पर, अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से आप अपने कोटक महिंद्रा बैंक के क्रेडिट कार्ड से Personal Loan ले सकते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आज को अपने मोबाइल स्क्रीन पर और मैंने Kotak 811 मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन किया हुआ है। सबसे पहले आपको अपनी कोटक महिंद्रा बैंक मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन हो जाना है। अगर आपने अभी तक कोटक महिंद्रा बैंक मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो दोस्तों इस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप चाहें तो आई बटन पर क्लिक करके उस वाली वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद दो मिनट में ही कोटक महिंद्रा बैंक के मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। उसके बाद आपको अपना एमपिन डाल के Kotak Mahindra bank mobile banking में लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। अब दोस्तों हम अपने Kotak Mahindra bank credit card पर Personal Loan लेना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर क्रेडिट कार्ड पर करना होगा क्लिक। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ क्रेडिट कार्ड, यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड पर ही आपको करना है क्लिक। जैसे आप क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल स्क्रीन में ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कई सारे ऑप्शन आएंगे, जैसे कार्ड ओवरव्यू हो गया, सीसी अकाउंट समरी हो गया, क्रेडिट कार्ड अकाउंट समरी यानी कि क्रेडिट कार्ड पेमेंट हो गया, स्टेटमेंट हो गई, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री हो गई, कन्वर्ट टू ईएमआई हो गई, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे लिखा रहेगा लोन ऑन क्रेडिट कार्ड। देखते हैं दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको लोन ऑन क्रेडिट कार्ड पर ही आपको करना है क्लिक। यहाँ से आप अपने क्रेडिट कार्ड को टोटली वैसे मैनेज कर सकते हैं। देखिए इसमें आप अपने क्रेडिट कार्ड की ट्रांजैक्शन को मैनेज कर सकते हैं, अपने क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट कर सकते हैं, यानी कि टोटली यहाँ से आप अपने क्रेडिट कार्ड को मैनेज कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ से Personal Loan लेना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, लोन ऑन क्रेडिट कार्ड पर यहाँ पर कर देंगे क्लिक। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा और जितने अमाउंट के लिए आप एलिजिबल होंगे आपके क्रेडिट कार्ड पर लोन के लिए जितने अमाउंट के लिए ऑफर होगा वो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर लिखा हुआ आ जाएगा। जैसे कि आप दोस्तों देखते हैं मेरे पास कोटक महिंद्रा बैंक का जैन सिग्नेचर क्रेडिट कार्ड है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लोन अमाउंट लिखा हुआ है जो कि चार लाख रुपए का मुझे यहाँ पर ये ऑफर मिला है। यानी कि मैं यहाँ से दो मिनट के अंदर ही कोटक महिंद्रा बैंक से क्रेडिट कार्ड से बिना के अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट के ब्लॉक किए चार लाख रुपए तक का लोन ले सकता हूँ बिना बैंक के विजिट किए। इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको अपनी ईएमआई चूज करनी है कि आप कितने मंथ की ईएमआई आप रखना चाहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसे यहाँ पर चौबीस मंथ पर क्लिक कर देता हूँ और इस अमाउंट को यहाँ पर मैं चार लाख की बजाय एक लाख रुपए अमाउंट यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो देखिए ये है फोर लाख यहाँ पे अमाउंट है, तो मैं इसे एक लाख रुपए यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद मंथ में जो ईएमआई रखनी है मुझे चौबीस मंथ की ईएमआई रखनी है और रेट ऑफ इंटरेस्ट देखिए अठारह परसेंट का यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है और मेरे कोटक महिंद्रा बैंक अकाउंट में ये अमाउंट डिपॉजिट होगा। तो देखिए यहाँ पर ये चार लाख फिर दोबारा से हो गया, इसे दोबारा से एडिट कर देता हूँ। अभी एक लाख यहाँ पर हुआ नहीं है तो यहाँ पर एडिट करके मैं यहाँ पर एक लाख दोबारा से यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। और जो मेरा कोटक महिंद्रा बैंक अकाउंट है वो यहाँ पर उसकी डिटेल यहाँ पर लिखी हुई आ चुकी है। मेरे जो कोटक महिंद्रा बैंक के अकाउंट में ये अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर मैं इसे एक लाख कर दिया है, एक लाख रुपये यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद जो प्रोसेसिंग फीस है वो पंद्रह सौ रुपये दिखा रहा है, प्रोसेसिंग फीस पंद्रह सौ रुपये है और ई एम आई आने वाली है वो उनचास सौ बानवे रुपये इकतालीस पैसे की ई एम आई आने वाली है, जो कि मेरे क्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट आया करेगी हर महीने, वो उसी में ऐड होके ये अमाउंट आ जाया करेगा। इसके बाद फाइनली आपको अमाउंट एंटर करने के बाद और अपनी ईएमआई सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको फाइनली सबमिट पर कर देना है क्लिक। दोस्तों जैसे आप सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो सक्सेसफुली आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगी और तुरंत आपके बैंक अकाउंट में जितना लोन अमाउंट होगा वो क्रेडिट कर दिया जाएगा। और बात करें लोन की ईएमआई आपको कैसे पेमेंट करनी है तो मैं आपको बता पहले बता चुका हूँ कि आपको जो क्रेडिट कार्ड की स्टेटमेंट आपकी जनरेट होती है उसी में आपकी जो ईएमआई का अमाउंट है वो ऐड हो जाया करेगा। आपको अपने क्रेडिट कार्ड का बस टोटल जो पेमेंट आया करेगा वो आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने कोटक महिंद्रा बैंक के क्रेडिट कार्ड से Personal Loan ले सकते हैं बिना किसी इनकम प्रूफ के और बिना किसी बैंक के विजिट किए। ये हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन ही प्रोसेस है और दो से तीन मिनट का ये इसका प्रोसेस है बस। तो इस तरीके से आप कोटक महिंद्रा बैंक के क्रेडिट कार्ड से Personal Loan ले सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हाँ चैनल को भी सब्सक्राइब।